नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है जीवन रेखा पर आयु की गणना कैसे करें। हमें जीवन रेखा पर आयु गणना कई कारणों से करनी पड़ती है। एक तो आयु को ज्ञात करने का पहला उद्देश्य है, लेकिन आयु सिर्फ जीवन रेखा पर निर्भर नहीं है। जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा और विशेष प्रकार के चिन्ह, उन सबको सम्मिलित रूप से मिलाकर ही आयु गणना की जा सकती है। लेकिन फिर भी एक बड़ा अहम रोल होता है यहाँ जीवन रेखा का। और दूसरा एक कारण होता है कि जीवन रेखा पर जो घटनाएं घटित हो रही हैं, जो घटनाएं हमें दिख रही हैं, जैसे कि मकान का बनना अक्सर जीवन रेखा से देखा जा रहा है, तो ऐसी घटनाओं में हम काल गणना कैसे करें, कैसे पता लगाएं कि ये टाइम इवेंट क्या है। इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें रेखाओं पर आयु का निर्धारण करना होगा। अब इसके लिए हमें सबसे पहले यह समझना होगा कि जीवन रेखा कहां से शुरू हो रही है और समाप्त कहां हो रही है। तो इसे जीवन रेखा का स्टार्ट पॉइंट तो ये बिल्कुल फिक्स है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती, सभी पहचान जाते हैं। यहां से इसका जीरो का स्टार्ट हो गया। लेकिन दिक्कत क्या है, दिक्कत है यहां पर, यहां पर जीवन रेखा को आमतौर पर यहां समाप्त माना जाता है, लेकिन हम अधिकतर मामलों में क्या देखते हैं कि जीवन रेखा असल में अपना अर्ध जो वृत्त है ये पूरा करते हुए यहां तक जाती है, हाथों में अंगूठे के मूल तक। अब यहां जो है ना, ये जो हिस्सा है यहां तक का, ये हिस्सा इसका 80 वर्ष का हिस्सा है और यहां पर जाकर पूरे 100 वर्ष होते हैं। अब आप देखेंगे कि अधिकतर हाथों में नीचे का जो हिस्सा है, नीचे का जो क्रम है वो कम नहीं, कम ही हाथों में होता है। लेकिन यदि आपको वो निचला हिस्सा दिखाई दे तो 20 वर्ष वहां होते हैं और बाकी ये 80 वर्ष होते हैं। अगर आप इसे गणना करेंगे, यहां से अगर आप जो मणिबद्ध को छू रही है जहां पर जीवन रेखा, अगर यहां पर आप काल गणना शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको एक समस्या क्या आएगी कि आप देखेंगे कि यहां पर आपको 100 यदि यहां पूरे करते हैं तो सारी घटनाएं ऊपर क्यों खिसक जाएंगी। तो अब सबसे बड़ी बात है, हम यहां पर इसको मान लें 80, तो आधा मान लेने पर 40 हो जाएगा, लेकिन इसे इस तरह काउंट करने में थोड़ी दिक्कत होती है। कारण ये जीवन रेखा में 80 वर्ष की स्थिति हो सकती है, 82 हो सकती है, 85 हो सकती है, 75 हो सकती है, तो हम ठीक ठीक कैसे पहचान करेंगे कि कहाँ है। इसके लिए दो तरीके मुख्यतः अपनाए जाते हैं। एक तरीका ये होता है कि आप जो अंगूठे का ये बिल्कुल सेंटर पॉइंट है, इस सेंटर पॉइंट से एक लाइन गिरा दें बिल्कुल परपेंडिकुलर, यहां पर ऐसे बिल्कुल नीचे की ओर, सीधी की सीधी लाइन ऐसे नीचे की ओर गिरा दें यहां ऐसे। तो जहां ये लाइन गिरती है अंगूठे का बिल्कुल मूल बिंदु यहां, ये जो बिंदु है, इस बिंदु से आप एक काल्पनिक रेखा यहां तक खींचिए। इसे आप अपने दिमाग में कैलकुलेट कर सकते हैं।
तो जब यहाँ एक रेखा खींच कर ले जाएँगे तो ये जो रेखा होगी, ये रेखा जहाँ पर टकराएगी, तो ये वहाँ रेखा जहाँ टकराएगी ये होगा 40 वर्ष। बिल्कुल एक सीधी रेखा यहाँ तक ले जाइए, ये 40 वर्ष पर जाकर टकरा जाएगी। एक तरीका तो ये है, इस तरह से आप कालगणना कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका और भी है जिसे हम आसानी से सीख सकते हैं। जब हम बहुत ध्यान दे रहे हैं, हम हाथ देख रहे हैं किसी का, तो उस दौरान हम इस तरह से नहीं कालगणना कर सकते कि हम उस, उसमें स्केल लेकर तो नहीं बैठ सकते। तो ये 40 हो गया। अगर हम इसे दो भागों में बांट लें, यहाँ हम एक लाइन ले आए हैं, यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ले आए हैं, ये 40 हो गया। हम इसे आधा आधा कर देंगे तो ये जो आपका है ये आपका 20 वर्ष का समय हो जाएगा और यहाँ आपका 60 वर्ष का समय हो जाएगा। इस तरह से हम कालगणना ठीक ठीक कर पाएँगे। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये होता है कि हम अंगूठे के इस हिस्से को यहाँ से यहाँ इस हिस्से पर एक लाइन खींच लें, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लें, इस लाइन के बिल्कुल बीचों बीच एक लाइन खींचें और इस लाइन को यहाँ तक ले आए। तो ये जहाँ पर टकराएगी ये भी लगभग 40 वर्ष के आसपास टकराएगी, लेकिन ये आमतौर पर बहुत सही नहीं होता है जितना कि ये सही रहता है। यहाँ जो अंगूठा है इसके मूल से आप एक लाइन नीचे की ओर लाइए और यहाँ से एक लाइन को सीधे कनिष्ठा उंगली के मूल भाग तक बिल्कुल किनारे तक ले जाइए, तो ये आपके 40 की रेखा होगी। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका आप क्या करेंगे कि आप मध्यमा जो उंगली है उसके बिल्कुल सेंटर पॉइंट में जाइए और यहाँ से एक सीधी लाइन नीचे की ओर गिराइए। ये लाइन जहाँ जाकर टकराती है ये आयु होती है 35 वर्ष की। ये दूसरा तरीका है कालगणना का। इसमें आप फटाफट बिल्कुल लगभग मध्य में पहुँच जाएँगे आप सीधे सीधे, और उसके आगे और पीछे जो बचता है उसको कैलकुलेट करना आपके लिए आसान हो जाएगा। एक ये तरीका है। दूसरा तरीका, जैसे आप धीरे धीरे पहचानना शुरू हो जाएँ कि 80 वर्ष कहाँ है, अगर आप ये पहचानना शुरू कर लें कि जीवन रेखा की हद कहाँ पर है, जीवन रेखा की समाप्ति का सिरा कौन सा है, तो आप दूसरा तरीका क्या अपनाएँगे कि आप जैसे ही 0 से 80 तक सीधे इस जीवन रेखा को एक धागा रखकर माप लें और उसकी लंबाई को 8 भागों में बांटकर 10-10 वर्ष के सेक्शन बना लें, तो आप इस तरह से उसके पूरे के पूरे हिस्से को आप अच्छी तरह से बांट पाएँगे। तो ये आपको 10, यहाँ 20, 30, ये 40, ये 50, ये 60, ये 70 और यहाँ ये 80, इस तरह से आप आसानी से बांट पाएँगे। इसके लिए आपको सीधा धागे का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ये पहुँचना पहले मुश, आ, मुश्किल होता है। आपको ये पता लगाना मुश्किल है कि असल में जा कहाँ रही है। जब आप इसमें अभ्यस्त हो जाएँगे कि आपको इसके निचले सिरे की जानकारी आसान हो जाएगी, केतु पर्वत पर आप इसका निचला सिरा ढूंढना सीख जाएँगे तो उसमें बहुत आसान हो जाएगा। केतु पर्वत पर यदि इसका निचला सिरा आपको मिल रहा है तो ये अस्सी वर्ष है, और यदि अंगूठे के नीचे घूम कर जा रही है जहाँ तक, वहाँ पर सौ वर्ष है। तो इस तरह से आप यदि आयु गणना करते हैं तो ये आसानी से आप आयु गणना कर पाएँगे और इसमें बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं होगी।
एक और तरीका भी इसके लिए अपनाया जाता है, वो तरीका रहता है कि आप अंगूठे के ऊपरी हिस्से और निचले हिस्से, यहाँ बिल्कुल अंगूठे का मध्य भाग और निचला हिस्सा, यहाँ पर दोनों पर नीचे एक सीधी लाइन ड्रॉ करें। ये लाइन जहाँ पर आ रही है, अब यहाँ से एक और लाइन आप परपेंडिकुलर यहाँ से एक लाइन ले आए, ये जहाँ पर टकराएगी, इस लाइन से जब आप बिल्कुल कनिष्ठा के बीच में आते हैं तब भी आप इस बिंदु से, यदि आप इस बिंदु से आते हैं, एक आप यहाँ एक लाइन ले आए, एक लाइन इधर ले आए, और यहाँ से जो लाइन लेकर आए हैं इससे जब आप सीधे जाएँगे तो यहाँ भी आप बिल्कुल 40 वर्ष की रेखा को छूते हुए यहाँ पहुँच जाएँगे आप। तो ये दोनों ही स्थितियों में एक जैसी कालगणना है। बहुत प्रकार से कालगणना की जाती है। इनमें निश्चित रूप से मैंने बहुत सारे आपको तरीके बता दिए, लेकिन सबसे आसान तरीका आपके लिए क्या रहता है कि आप इसको आ, बिल्कुल इसकी निचले सिरे को ढूंढना सीखें, धागे से माप लें, ठीक आठ भागों में बांट लें। यदि उससे आगे जा रही है तो आप इसको यहाँ नब्बे और ये सौ सिरा आपको मिल जाएगा इसका। तो आप इस तरह से इसको बांटना सीख सकते हैं। यह आसान तरीका है। या फिर सीधा एक बिल्कुल आसान तरीका, मध्यमा उंगली के बीचों बीच एक लाइन गिराइए, जहाँ ये टकराएगी, यहाँ पर 35 वर्ष की आयु हो गई। यदि एक थोड़ा दूर रह जाती है, कई बार आपको देखेंगे कि जीवन रेखा का दायरा अंदर की ओर होता है, तो आपने ये लाइन गिराई, ये तो यहाँ आ गई, और जीवन रेखा जो है आप देखेंगे तो थोड़ा पीछे से निकल गई, यानी कि आपके टकराएगी नहीं। तो आप जीवन रेखा के बिल्कुल साथ तक लाइन लाइए, जहाँ ये जीवन रेखा को बिल्कुल छूती है, फिर वहाँ से एक पर इस तरह से एक लाइन खींचिए, और ये जो एज होगी ये 35 वर्ष होगी। इस तरह से आप कालगणना कर पाएँगे। उम्मीद है आप इसे अच्छी तरह समझ गए होंगे, आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। फिर भी यदि कुछ आपको कंफ्यूजन बचती है तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करने के लिए दोबारा से कोई और विषय में आ, किसी और वीडियो में इस पर विस्तार से चर्चा करने की कोशिश करूँगा। यदि आपको कंफ्यूजन रहता है, मुझे उम्मीद है आप इसे अच्छी तरह से समझ गए होंगे और ये आसान काम है, बहुत मुश्किल तो नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में अगले विषय पर, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।